तो इसमें सब काफी सारी हरी मटर और हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है सईता विलेज फूड में आज हम आपको बताएंगे सुबा का चावल जो बच जाता है दोपाहर में कोई नहीं खाता है तो उसको बिल्कुल नए तरीके से किस तरह से बनाएंगे बिल्कुल फ्रेस लगेगा खाने में बिल्कुल टेस्टी बनेगा तो आइए देखते हैं से कैसे तयार करें यह सुबा का बचा हुआ चावल है एक गाजर तोमाटर थोड़ा सा अध्रग एक प्याज दो से तीन हरी मिच हरा धनिया हरे प्याज लसुन मटर इन सब ही चुजू को हम बारी बा तेल गराम हो चुका है इसमें हम डालेंगे साबु जीरा लेसुन अध्रग प्याज खरी मिच अब चुजू को हलका सा ब्राउन में देंगे हलका सा कलर चेंज जुगे है इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर कटिफा हुआ गाजर खरा प्याज मटर प्याज दालेंगे लमक अब देने थोड़ी देने थे पकाएंगे दर तक हलका साथ नहीं हो जाते हैं तमाटर मटर और गाजर हलके साथ हो गए हैं इसमें इसमें चाबल बाल दाल देंगे आ हैं जैसे हम बितुल फ्रेस करीके से बना रहे हैं काज़ देने खाएंगे ददाल मज़ पाउडर एक चुमत संदालेगे नीध मसाला अब चाहे लेके स्राइड उन्याटर मसाला के देंगे प्राइड नियों एक दोगार्श्टगिंगे दाल मुश पाउडर एक तुमस्त करण दालेगे निलीं मीठ मसाला अच्छे से बून लेंगे इस पर डालेंगे हरवनिया क्योंगे इसमें सब काफी सारी हरी मटार और